नमस्कार नाकपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई ये नजर डालते हैं नाकपूर की विविध हल्चल पर राश्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी के प्रदिशाद धिक्ष एवं राज्य के जलसंपदा मंत्री जैंत पार्टिल के जनम दिन के अवसर पर सांसत सुप्रिया सुले की सूचना के अनुसार एवं राश्टरवादी युवती कॉंग्रेस के प्रदिशाद धिक्ष सक्षना सलगर के मार्ग दर्शन में राश्टरवादी जिवलक उपकरम के अंतरगत कोविड-19 महमारी से अना उपस्तित रहेगी और वे COVID-19 से अनाथ हुए बालिकाव से बाच्चित करेगी राश्टरवादी युवती कॉंग्रेस ने तमाम कारे करताओ पदादी कारियों और स्थानिय नागरिकों को उपस्तित रहने का आभान किया है प्रभाकतिस EWS कोटर सद्भावना नगर में महापोर दयाशंकर तीवारी वो उपमहापोर की मौजुद्गी में आयोजित एक भव्य समारोह में विभिंतन सामाजिक संस्थाओ से जुड़ी समात सेवी का राजश्री मांधलकर ने अपने दोसों से भी अधिक कारे करताओ के साथ भारती जनता पार्टी में प्रवेश लिया महापोर दयाशंकर तीवारी एवं उपमहापोर मरिशा धावडे के हस्ते सभी कार्य करताओ का भाजपा का दुपट्टा पहना कर स्वागत किया गया इस मौके पर महापोर वो उपमहापोर के हस्ते मांधल करके जनजम कार्या लेका फीता काट कर भी उद्गाटन किया गया प्रमुक अतीथी के तौर पर उपस्तित महापोर दयाशंकर तीवारी ने भाजपा में प्रवेश लेने वाले सभी कार्य करताओ से कहा कि वे एक ऐसी पार्टी में प्रवेश कर रहे है जो राष्टियता से ओध प्रो क्षेत्रों में आकांक्षा सौंस्था के माध्यम से मनपा के इंग्लिश मीडियम के स्कूल खोले गए इन स्कूलों में आज 16,000 विद्यार्तियों को बाईजूस एप के माध्यम से निशिल्ख ओनलाइन शिक्षा दी जा रही है पुर्वनाग प्रविधानसभा क्षेत्र के कलमना रेलवे स्टेशन में लोही की सलाखे एवं लोही की प्लेट से भरी बड़ी गाडिया प्रोज आती रहती है और वहां लोडिंग, अनलोडिंग की प्रक्रिया जारी रहती है कलमना रेलवे ने स्टेशन में उन ट्रैकों के आने जाने के लिए अलग से रास्ता बनाया हुआ है लेकिन वे गाडिया उस रास्ते से नहीं आती, उस रास्ते के बज़ाए वह गाडिया चिखली बस्ती से आना जाना करती है, जोकि उनको शॉर्टकट पड़ता है, जिसस कलमना पुलिस टेशन के पी आई विनोत पाटिल ने स्टीथी का जाईजा लेते हुए, सभी नागरिकों से इस पर पुलिस एवं प्रशासन की और से उचित कारवई करने का आश्वासन दिया, आन्दोलन में प्रदिप पोहाने के साथ-साथ शशिकला ढोके उशाकोरे वि इंकु महाराज गुरुपरित सिंग की प्रेणा से गुरुदर्बार कुशिनगर जरिपटका में 40 दिन का सुखमणी साहिब एवं जपुची साहिब का पाठ निरंतर किया जा रहा है। संगत घरों में ही पुजन कर रही है। इस अउसर पर प्रोफेसर हनुमान प्रसाथ शुकला अद्धिक्षिय उद्भोदन दे रहे थे उन्होंने कहां कि राष्ट्य शिक्षा निती में मात्रु भाषा में शिक्षा प्रदान करने का संकल्प व्यक्त किया गया है। हमने स्कूली शिक्षा से उच्च शिक्षा तक अपने-पनी मात्रु भाषा में शिक्षा प्राप्त करते हुए मात्रु भाषा का गौरब बढ़ाना चाहिए और सभी मात्रु भाषाओं को कंधे से कंधा मिला कर चलना चाहिए। इस अउसर पर प्रोफेसर शुकल ने धर्ती हमारी कविता का पाड़ भी किया ओनलाइन तथा ओफलाइन माध्यम से आयोजित कारेक्रम के दोरान शोधार्तियों और विद्यार्तियों ने अपनी-अपनी मात्रु भाशाओं में कविताय तथा वक्तव्य प्रस्तुत किये बेटी बचव बेटी पढ़ाओ अभियान के अंतरगत भारतिय जन्ता पार्टि द्वरा बीस फरवरी तक वक्तरुत्व स्परधा का एवजन किया गया था जन्ता से मिल रहे भारी प्रतिसाथ को देखते वे स्परधा की अंतिम तारिक 28 फरवरी तक बढ़ा दी गई है पाटिल एवं पूर्व मुख्यमंत्री विरोधी पक्षनेता देविंद्र फटनाविस शाराद्यक्ष प्रविंदटके के मार्क दर्शन में एवं प्रदेश सयोजी का शुभा पाध्धे के नेतरुत्व में पूर्वी विधर्प की सयोजक संतोष दिपक लड़्धा द् ना कर साइट पर अपलोड करना है इस विशे के प्रकार है एक आज की पिढ़ी तंतरस नहीं पिढ़ी दो विचार मंथन शादी की उम्रह 21 साल तीन सुजन करती में फिर भी असुरक्षित में चार भारतिय नारी आत्म निर्भर नारी पांच बेटी देश की शान हर घर का स इस प्रकार है राम की बंडी हैदराबाद में पिछले कई वर्षों से साउथ इंडियन फूड का जाना मना ब्रांड है उनके कई आउटलेट हैदराबाद में है जो की अपने कुरकूरे दोसे के लिए मशूर है नाकपुर में पहले आउटलेट का सदर में शुभारम हो ग राम की बंडी श्रधा कॉंप्लेक्स मंगलवारी सदर में स्तीत है नाकपुर मंडल के हेट टी सी जीतिंद्र कुमार सिंग को 21 फरवरी को गाड़ी क्रमांक 12193 यश्वनपूर जबलपूर एक्सप्रेस में नाकपुर रिटार सी के बीच कारे करते समय स्लीपर कोच में एक तिंद्र कुमार सिंग ने अपनी सूजबूत से नाबलिक लड़की को इटार सी में महिला आरपी एफ के सुपूर्थ कर अपनी उत्कुरुष्टक कारिया शैली और सामाजिक जिम्मेदारी का शानदार रूप से वहन किया है जी एस रायसोनी कॉलेज उने कुछ बच्चो को इंटर्शिप करने NGO फिल गूट फाउंडेशन के पास 15 दिन के लिए भेजा यहां बच्चों ने समाज के पिछड़े वर्क के लोगों की तकलीफों को करीब से जाना और सदर सलम और पागल खाना सलम के बच्चों में किताबे, कपड़े, खिलों ने वितरित किये बच्चों को पढ़ाई के महत्व के बारे में भी जाग रूप किया गया जहां डॉक्टर भावेश जैन ने कुछ ट्रांसजेंडर उससे संपर्क साधा और उनके लिए टीजी सर्टिफिकेट और आधार कार्ड बना कर देने में सक्षमता दिखाई एंजियो फिल्गूट फांडेशन के संस्थपक डॉक्टर निकेश अंबाडे के निरिक्षन में सारी का रवाई की गई राइसोनी कॉलेज के छात्रों में गौरव देशमुक, सौरब डोंग्रे, पुर्वेश, दीप, वरुशब, संदीप, तन्मय, विशाल और अन्य विद्यार्थियों का समय विश्रहा आज 15 प्लस और 45 प्लस आयू वर्क के सभी नागरिकों का कोविट शिल्ट का ठीका करण नागपूर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंदरों पर होगा टीका करण का समय शाम के 5 बजे तक होगा टीका करण के लिए ओनलाइन और ओफलाइन दोनों पधधतियों से पंजी करण किया जा सकता है इसी तरह ड्राइविन वैक्सिनेशन केंदरों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयू के सभी नागरिकों को कोविट शिल्ट के जरीए टीका करण किया जाएगा यह जानकरी चिकित सास्वास्त अधिकारी डॉक्टर संजय चिल कर दे दी है इसी तरह 15 वर्ष और 45 वर्ष के नागरिकों के लिए कोवाइक्सिन का पहला और दूसरा डोज मेडिकल कॉलेज डॉक्टर बाबा से बामेटकर अस्पताल कामठी रोड वस्वर्गिये प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंदर एमस आइसोलेशन अस्पताल इमाम बाड़ा, इंद्रा गांधी अस्पताल गांधी नगर, मनपास्त्री अस्पताल पाल्ज पावली और प्रगाती हॉल्दी घोरी में उपलब्ध है संत निरंकारी मिशन द्वारा बाबा हर्देव सिंग की स्मुरूती में आज पूरे देश में लगभग 100 निरंकारी सत्संग भावनों में निशूल का नेतर जाज शिवीरों का आयजन किया जाएगा मिशन की ओर से जरुरत मन मरीजों को दवाईयों वन नजर के चश्मे भी दिये जाएंगे इसी श्रंखला में नाकपुर के निरंकारी सेवा दल द्वारा स्वच्छता अभियान वब रुक्ष समवर्धन कारेकरम के तहद आज विवित सेवाय दी जाएगी निर्धारित कारेकरम के अंतरगत स्थानिय सेवादार जरीपट का वैशाली नगर व कामठी रोड येरखिडास्टित मंडल के विशाल भूखंड़ पर साप सफाई करेंगे विगतवर्ष वननेस वन अभियान के अंतरगत सिंधी कॉलोनी खामला वो गुरेवड़ा में रोपे गए एक हजार पौधो के सववर्धन हेतु सिचाई की जाएगी शहर के निरंकारी सेवादारो द्वरा रोपित पौधो के तीन वर्षिय जलस अवर्धन की सेवा में विगत वर्ष से ही निरंतर जारी है इसी महा अभियान को आगे बढ़ाते वए मिशन के सेवादारो द्वरा इस दिन 50,000 रुक्षत देजभर में लगाये जाएंगे स्कूल के प्राचारे राजेंद्र मिश्र ने दीप्रजोलंकर छत्रपती शिवाजी महाराज की प्रतिमा पर मल्यरपन किया स्कूली बच्चों द्वारा तैयार किये गए चित्र नोटिस बोर्ट पर लगाये गए स्कूल के प्राचारे ने सभी विद्यार्तियों से उनलाइन शिवाजी जैनती सेलिबरेशन में सहभागी होने की अपिल की अरविंद इंडो पबलिक स्कूल में विध्यार्तियों ने अपने भाशन में शिवाजी महराज की जीवन से जुड़े प्रेरक प्रसंग, PPT और उनकी वीरगाथा को स्कूल के साथ साजा किया स्कूली विध्यार्तियों ने शिवाजी महराज के जीवन से जुड़े गीत भी गाय अर्विंद बाबु देश्मुक प्रतिस्थान के कारेकारी अध्यक्ष एवं पुर्व विधायक डॉक्टर आशिश देश्मुक ने सहभागी विध्यार्तियों का अभिनांदन करते वे सभी को शुप कामनाय दी भारतिय जंता पार्टी ने मनपा चुनाओं में पार्टी की नीती, कारेक्रमों, जनविकास को प्रभावित करने वाली किंद्र सरकार की अनिक योजनाओं के अलावा राज्य में तीन दलों के सरकार की सेकड़ों विफलताओं, मंत्रियों तथा उनके रिष्टेदारों के ब्रस्टाचार के अनिक मुद्दों को इलेक्ट्रोनिक, प्रिंट, सोशल मीडिया के जरिये, राज्य की जनता तक सही तरीके से किस प्रकार पहुचाया जाए, इसकी रन्निती बनाई है इसी उद्देश से, शिर्डी में दो दियोसिय भाशपा प्रवक्ता पैनलिस्ट की बैठक का आयजन किया गया है यह जानकारी देते वे प्रवक्ता पैनलिस्ट चंदन गुस्वामी ने बताया कि केंद्रिय मंत्री नितिन गड़करी द्वारा किये जारे निरंतर विकास से राज्य का होरा काया पलट एवं पुर्वो मुख्य मंत्री देविंदर फर्नविस के कारेकाल में हुवे विकास कारियों को लेखा जोखा नागरिकों में अलग पहचान बन गई है जनता में इसी स्वच्छ चबी को बनाय रखने तथा मनपा चुनाओं में विरोधी पार्टियों पर किस प्रकार भारी अंतर से जीत दर्श की जा सके इस पर विचार परमर्श किया जाएगा और असरदा और योजना बनाई जाएगी इसी उद्देश से राज्य के सभी विबागों के सभी प्रवक्ता पैनलिस्ट के अलवा विधर्ब से पार्टी के प्रवक्ता शिवराय कुलकरणी, वरिश्ट प्रवक्ता, पुर्व विदायक घिरिश्वयास, धर्मपाल मेश्राम, शिवान किया जा रहा है सरकार के इस नीती से जन स्वास्टय को खत्रा उत्पन न हो सकता है ऐसी संभावना नागपुर जीला केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट असोसियेशन के अध्यक्ष राजेंद्र कावड कर एवं सची उहितल ठक करने व्यक्त की है उन्होंने कहा कि बारवी उत्तिर के कारण ही अब तक देश में दवा विक्रेता के कारण मानव जीवन को हनी नहीं हुई है महराष्ट्र स्टेट फार्मसी काउंसिल कारेकारेनी सदस्य हरिश गनेशानी की अनुसार राज्य में 3,4,000 के करीब पंजिक रूत फार्मसिस्ट होने के बावजूद ऐसे निर्ण लिये जा रहे है या त्यंत दुखद है फार्मसी विद्यारती फार्मकोलोजी मानव शरीर रचना शारीरी कंगो की नईतिक रूप से भी वाकिफ है वर्तमान में देश में स्वास्थक शेत्र में फार्मसिस्ट की उपलबदत का प्रावधन अन्न एवं संदर्य प्रसाध प्रसाधन काईदा 1940 एवं नियम 1945 के तहत किया गया है फार्मसिस्ट के उपस्तिती में ही यह व्यवसाय होना चाहिए ऐसी मांग की जारी है नाकपूर स्थित बैंक नगर राजभाषा कारियानवयन समिती नाकपूर द्वरा राजभाषा कारियानवयन चुनवतिया एवं समाधन इस विशे पर ओनलाइन राजभाषा संगोष्टी का आयोजन किया गया इस ओनलाइन राजभाषा संगोष्टी का उद्घाटन नागपूर अंचल के आंचलिक प्रबंदक संतोष एस द्वारा किया गया इस संगोष्टी में बैंक नगर राजभाषा कार्यान वैन समिती नागपूर के सदस्य तमाम कार्यालयों के कार्यालय प्रमुक एवं उनके राजभाषा अधिकारी ओनलाइन मध्यम से जुड़े इस संगोष्टी में इसके साथ ही भारत सरकार ग्रुवमंत्राले राजभाषा विबाग क्षेतरिय कार्यान वैन कार्यालय पश्चिम मुंबई से उपनिदेशक कार्यान वैन डॉक्टर सुश्मिता भट्टाच्यारे भी सवसर पर जूड़ी थी उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि कार्यालय प्रमुकों को राजभाषा कार्यान वैन का दाइत्व सोपा गया है राजभाषा नियम 1976 के नियम 12 के तहत राजभाषा कार्यान वैन की जिम्मेदारी प्रशासनिक प्रधान की है उन्होंने कहा कि कार्यलाय प्रमुकों को स्वयम राजभाशा हिंदी में टिपपनी लिखनी चाहिए इमेल या पत्र आधीके माध्यम से हिंदी का मौलिक काम का प्रदर्शित होना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सब्विधान के अनुच्छेत 351 के तहथ हिंदी का प्रचार प्रसार एवं क्षेत्रिय भाशाओं के साथ समन्वाय भी स्थापित किया जाना चाहिए उन्होंने यह भी कहा कि राजभाशा हिंदी के साथ सब्विधान की आठवी अनुच्छी में शामिल सभीक्षेत्रिय भाशाओं को भी बढ़ावा दिया जाना चाहिए महमुदा शिक्षन और महिला ग्रामिन विकास बहुत देशिय संस्थान तरगत सेंट्रल इंडिया ग्रूप आप इंस्टिट्यूशन लोनारा के सहयोक से MSME विकास संस्थान नागपूर, MSME मंत्राले भारत सरकार द्वारा उद्ध्योजक्ता जागरुकता कारेक्रम का आयोजन किया गया इस कारेक्रम के प्रमुकति थी DCP Zone 1 लोहित मतानी, IEDES डाइरेक्टर, MSME PM पारलेवार, पुर्व केबिनेट मंत्री डॉक्टर अनिस हैमत बनी, सीमा खतीब, ट्रस्ट के सदर से आरिप फारुक, MSME DI के असिस्टन डाइरेक्टर राहूल मिश्रा, जीला उद्ध्योक केंद्र के महाप्रबंदक शियुकुमार मुद्दमवार, BDA Health Care Private Limited के फाउंडर और MD संतोष दिशपंडे, कॉंग्रेस के महाराष्टर जोलान करके की गई, कारेक्रम का उद्धाटन, PM पारलिवार के हातों किया गया, इस कारेक्रम का मुख्यो देश, आज की प्रतिस परदा के महाल में, नोकरी तलाशने वाले युवा नोकरी, बाजार गिरने की वज़ा से बेरोजगार घूम रहे है, इस विशे पर परामर् अखंड हिंदुस्तान के आराध्य छत्रपती शिवाजी महाराज की जैनती के अउसर पर, जैशिवाजी सामाजिक संस्था सावनिर द्वारा, ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन के फाउंडर, संदीप मानकर को कोविड काल के दोरान किये गया, उल्लेखनी ये कार्य के लि नगर अध्यक्षर एखा मुहादे, एड्वोकेट भूदा बरडे, डॉक्टर के आर भगत, प्रध्यपक अभिलाश नकाते, विजे कुमार शिंदे, अरुन वनकर, प्रशान ठाकरे, गजु कोमजवार, रमिश वानखेडे, पांडुरंग भोंगडे, विक्रम गमे, गटे, तेजा सिंगोले, प्रविन नारेकर, आधी मान्नेवर उपस्थित थे किया, इस अउसर पर दीपक पाटिल, प्रशास्किया, एवं लेखा अधिकारी, दक्षिन मद्यक्षेत्र सांसुरतिक केंद्र नाकपूर, अक्षय सावन्द, अध्यक्ष, ABCD डांस फाउंडेशन, सातारा, एवं पंकट चवान की प्रमुक उपस्थिती रही, शिवाजी किया, इस अउसर पर सातारा में आयोजीत यहा केंद्र द्वारा यहा प्रथम कारेक्रम था, इस कारेक्रम में पाच बार राष्ट्रपती के सामने अपनी प्रस्थूति देने वाले शाहिर विशारद, डॉक्टर आजात पापलाल नायक वडी देवरा, शिव चरित्र को उ पर्षकों की उपस्थिती रही, एवं कलाकारों की प्रस्थितियों को उन्हेंने बहुत सराहा, जरीपट का कॉंग्रेस कमिटी द्वारा आयोजीत निशुलक रूगनिदान शिवीर को जनता का भारी प्रतिसाद मिला, भारी संख्या में लोगों ने विशेशग्य चिकित प्रारंब में पालक मंतरी डॉक्टर नितीन राउत ने फीता काटकर शिवीर का विदिवत उदगाटन किया, पालक मंतरी ने नाग विदर्बस सेंट्रल सिंधी पंचायत के अध्यक्ष एवं पूर्वन अगर सेवक सुरेज जग्यासी के नेतरूत्व में सूचार्यू र डॉक्टर नरेश गुर्बानी, डॉक्टर सुमीत जग्यासी, डॉक्टर गुर्मुक मंतानी ने सदिच्चा बेट दी। तुशलोनारे प्रमुक्ता से उपस्टित थे। रुपे का जुर्माना वसूला गया। उपर उक्तस अभी ऑपरेशन सायूक्तरूप से नागपूर सिटी पुलिस द्वारा किये गए थे। ट्रेफिक विबाग ने यहां आवान किया है कि नागरिक वहान चलाते समय वहान से संबंदित सभी दस्तावेज अपने पास रख